नमस्कार दोस्तों, स्वागत आप सभी का इस नई वीडियो में। और आज की वीडियो में चर्चा करेंगे Library science के 20 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। ये जो 20 अति महत्वपूर्ण प्रश्न है ये Library science के सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरुआत करते हैं, क्वेश्चन नंबर वन से शुरुआत करेंगे। क्वेश्चन नंबर वन दे, दे रखा है कोलन क्लासिफिकेशन के छठे संस्करण का रीप्रिंट का प्रकाशित हुआ। पहले ही सवाल दे रखा है कोलन क्लासिफिकेशन के छठे संस्करण का रीप्रिंट कब प्रकाशित हुआ। ऑप्शन के अंदर दे रखे उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ सत्तावन, उन्नीस सौ साठ और उन्नीस सौ तिरसठ। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ तिरसठ में प्रकाशित हुआ। अब आपको सवाल में एग्जाम में याद रखना है कि कोलन क्लासिफिकेशन के संस्करण किस किस वर्ष प्रकाशित हुए। तो प्रथम संस्करण प्रकाशित हुआ उन्नीस सौ तैंतीस में, दूसरा उन्नीस सौ उनचालीस में, तीसरा उन्नीस सौ पचास में, चौथे की बात करेंगे तो चौथा हो जाएगा उन्नीस सौ बावन में, पाँचों उन्नीस सौ सत्तावन में, छठा उन्नीस सौ साठ में और छठे का रीप्रिंट की बात करेंगे उन्नीस सौ तिरसठ में और सातवां होता है उन्नीस सौ सत्तासी में। इस तरह से आपको क्या याद रखना है, कोलन क्लासिफिकेशन के सातों के सातों संस्करण का ईयर आपको याद रखना है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा रीप्रिंट वाले का हो जाएगा उन्नीस सौ तिरसठ। अगले सवाल की बात करते हैं, कोलन क्लासिफिकेशन की मुख्य क्लास जी किसको निरूपित करती है, यानी कोलन क्लासिफिकेशन में जो मुख्य क्लास जी किसको निरूपित करती है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा बायोलॉजी को निरूपित करती है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, सारे के सारे क्लासेस को रट लेनी है। जी आपकी करेगी बायोलॉजी को निरूपित, जियोलॉजी को करेगी एच, बोटनी को करेगी आई और एग्रीकल्चर को करेगी जी। इस तरह से सारी की सारी कोलन क्लासिफिकेशन में क्लास क्या करती है, निरूपित करती है। तो आप तीन तीन चार चार याद करोगे तो आपके सारी की सारी क्लास, ये आपकी जो क्लासेज हैं ये आपकी याद हो जाएंगी। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल दे रखा है क्लासिफिकेशन रिसर्च ग्रुप का मुख्यालय कहाँ पर है। क्लासिफिकेशन रिसर्च ग्रुप से सी आर जी कहते हैं, यानी वर्गीकरण शोध समूह है। इसका मुख्यालय कहाँ पे है, तो इसका मुख्यालय है लंदन में। और इसकी जो स्थापना हुई थी वो हुई थी सन उन्नीस सौ बावन में। स्थापना की बात करना उन्नीस सौ बावन में और मुख्यालय की बात करेंगे तो वो जाएगा लंदन में। अगले सवाल की बात करें, अगला सवाल है पुस्तकालय विज्ञान की प्रथम पत्रिका लाइब्रेरी मिसलेनी किस वर्ष प्रकाशित हुई, यानी पुस्तकालय विज्ञान की प्रथम पत्रिका लाइब्रेरी मिसलेनी किस वर्ष प्रकाशित हुई, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा सर उन्नीस सौ बारह में प्रकाशित हुई। और ये डब्ल्यू ए बोर्डन के प्रयासों से क्या किया गया, इसको प्रकाशित किया गया। तो डब्ल्यू ए बोर्डन के प्रयासों से इसको क्या किया गया, प्रकाशित किया गया। सन उन्नीस सौ बारह में प्रकाशित किया गया। और ये भारत की Library science की के रूप में क्या थी, ये प्रथम पत्रिका थी जिसका नाम था लाइब्रेरी मिसलेनी था। अगले सवाल की बात करते हैं, डीडीसी की मेन क्लास में पाँच सौ किसको निरूपित करता है। डीडीसी की मेन क्लास में पाँच सौ किसको निरूपित करता है, तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। ऑप्शन नंबर ए में क्या हो जाएगा, ये जो प्योर साइंस होता है ये किसको निरूपित करता है, ये आपका पाँच सौ को निरूपित करता है। टेक्नोलॉजी छः सौ को निरूपित करता है, आर्ट्स एंड रिक्रिएशन सात सौ को निरूपित करता है और लिटरेचर आपका आठ सौ को निरूपित करना है। तो डीडीसी के जो मेन टेन क्लासेज हैं उनको आपको याद करना है इस तरह से। अगले सवाल की बात करते हैं, पुस्तकालय उपकरण किस प्रकार के पुस्तकालय की आय का स्रोत है।
पुस्तकालय उपकर जिसे लाइब्रेरी सेस कहा जाता है, वो किस प्रकार के पुस्तकालय की आय का स्रोत है? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा सार्वजनिक पुस्तकालय। सार्वजनिक पुस्तकालय की आय का मुख्य स्रोत क्या होता है? वो होता है पुस्तकालय उपकर होता है। आप लोगों को कमेंट करके बताना है कि किस किस राज्य के अंदर पुस्तकालय उपकर लगता है, वो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। अगले सवाल की बात करते हैं, indexing and abstracting. Indexing and abstracting जो सर्विस सेवाएं होती हैं वो पुस्तकालय विज्ञान के किस सूत्र से संबंधित होती है? यानी जो इंडेक्सिंग और एब्स्ट्रैक्टिंग सेवाएं होती हैं पुस्तकालय विज्ञान के किस सूत्र से संबंधित होती है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे चतुर्थ सूत्र से क्या होती है, संबंधित होती है। यानी चौथा जो सूत्र है save the time of the reader, उसके अनुसार क्या होता है कि जो इंडेक्सिंग सर्विस हो चाहे आपका एब्स्ट्रैक्टिंग सर्विस हो, ये क्या करती है, पुस्तकालय क्या समय बचाती है और इससे क्या होता है, ये आपके चौथे सूत्र को निरूपित करती है। इसके अलावा बात करेंगे, इसके अंदर आपको कमेंट करके बताना है कि जो पुस्तकालय विज्ञान के जो पांच सूत्र हैं, इसके अंदर जो जो बुक आई थी वो कब प्रकाशित हुई थी, ये आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। अगले सवाल की बात करते हैं, सर यंकी वेंकट रमैया ने को कौन सा पुरस्कार नहीं मिला? यानी सर यंकी वेंकट रमैया को निम्न में से कौन सा पुरस्कार नहीं मिला? तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा पद्म विभूषण, ये राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है यंकी वेंकट रमैया को पद्मश्री पुरस्कार मिला था, ग्रंथालय पितामह की उपाधि मिली थी और पी एन कोल्ला एक गोल्ड मेडल अवार्ड ये मिला था। इसके अलावा याद रखना यहाँ पे यंकी वेंकट रमैया से आपको याद रखना, एक तो याद रखना इसके अंदर ग्रंथालय वेदा नामक की और पुस्तकालय तीर्थ यात्रा, ये सारी की सारी चीज़ें हैं वो आपकी यंकी वेंकट रमैया से जुड़ी हुई है। तो correct answer option number D हो जाएगा। अगले सवाल की बात करते हैं, निम्न में से ग्रीक व शब्द का उदाहरण है, निम्न में से ग्रीक शब्द का उदाहरण कौन सा है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कैटालॉग क्या ग्रीक शब्द का उदाहरण है। इसके अलावा बात करूँ मैं कम्युनिकेशन की बात करूँ, लाइब्रेरी की बात करूँ या इंडेक्स की बात करूँ, ये तीनों के तीनों शब्द ना ये आपके किसके हैं, ये लेटिन शब्दों के उदाहरण है। और बात करेंगे यहाँ जो ये है ना अपना कैटालॉग है, ये किस किस शब्दों से मिलकर बना है, तो ये कैटा प्लस लोगोस ये दो शब्दों से मिलकर बना है। अगले सवाल की बात करें, अगला सवाल है डॉक्यूमेंटेशन एंड इट्स फैक्ट्स नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? डॉक्यूमेंटेशन एंड इट्स फैक्ट्स नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? ऑप्शन के अंदर S R Ranganathan, W C B Sayers, S C Bradford, ये ऑप्शन के अंदर दे रखे हैं। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा S R Ranganathan. S R Ranganathan के द्वारा ये लिखी गई है। अगर सिंपल से इतना ही पूछा जाए कि डॉक्यूमेंटेशन पुस्तक अब किसके द्वारा लिखी गई, तो आपको करना है एस सी ब्रेडफोर्ड सन 1948, ये आपको करके आना है। अगले सवाल की बात करते हैं। अगला सवाल है निम्न में से इफ्ला की स्थापना किस शहर में हुई? निम्न में से इफ्ला की स्थापना किस शहर में हुई? तो right answer option number A हो जाएगा, एडिनबर्ग स्कॉटलैंड में स्थापना हुई थी। और मुख्यालय की बात करेंगे तो दोस्तों मुख्यालय हो जाएगा आपका, हो जाएगा हेग के अंदर इसका है मुख्यालय है, नहीं हेग नीदरलैंड के अंदर तो इसका मुख्यालय हो जाएगा और एडिनबर्ग स्कॉटलैंड के अंदर इसकी स्थापना हुई थी। इसके अलावा बात करें फुल फॉर्म की बात करें तो फुल फॉर्म पूछा जाए तो याद रखना international federation of library association and institutions, ये आपको याद रखना है।
इसकी फुल फॉर्म हो जाएगी, यानी इसके साथ में एक और वर्ड और जुड़ जाएगा, वो हो जाएगा इंस्टीट्यूशंस। इंस्टीट्यूशंस ये आपको याद रखना है, यानी library international federation of library association and institution, ये हो जाएगा इफ्ला का पूरा नाम हो जाएगा। और जब स्थापना हुई तब यही नाम था, तब इफ्ला का ये नाम था, और उसके बाद में उन्नीस सौ छिहत्तर में क्या जुड़ गया, ये आपका इंस्टीट्यूशन वर्ड जुड़ गया। और स्थापना की जो डेट पूछी गई थी वो होती है आपकी होती है तीस सितंबर उन्नीस सौ सत्ताईस। अगले सवाल की बात करता हूँ, ब्रिटिश म्यूजियम कोड का दूसरा नाम क्या है, तो correct answer option number A हो जाएगा, यानी पणिजी कोड हो जाएगा। ये आया था अठारह सौ इकतालीस में आया था। इसके अलावा बात करें जेवेट कोड की बात करें तो जेवेट कोड आया था उन्नीस सौ अठारह सौ बावन में आया था। और इसके अलावा वेटिकन कोड की बात करेंगे तो आया था उन्नीस सौ सत्तावन में। तो इस तरह से आपको तीनों को याद रखना है। अगले सवाल की बात करते हैं, सी सी एफ में कौन सा I S O standard के अनुरूप है, यानी सी सी एफ है वो किस I S O standard के अनुरूप है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी सत्ताईस सौ नौ यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा याद रखना सी सी एफ का प्रथम संस्करण तो आया था अठारह उन्नीस सौ चौरासी में, दूसरा आया था अट्ठासी में और तीसरा आया था उन्नीस सौ बानवे में। इस तरह से आपको इन तीनों संस्करण को के ईयर आपको याद रखने हैं और करेक्ट आंसर याद रखना option number A. Question number चौदह की बात करते हैं, डीडीसी के प्रथम संस्करण कब प्रकाशित हुआ? डीडीसी का प्रथम संक्षिप्त संस्करण कब प्रकाशित हुआ? अगर प्रथम संस्करण पूछे तो याद रखना उन्नीस सौ छिहत्तर और प्रथम संक्षिप्त संस्करण पूछे तो याद रखना सन उन्नीस सौ अठारह सौ पचानवे में हुआ था। ये हुआ था डीडीसी का प्रथम संक्षिप्त संस्करण। और अपना डीडीसी का अंतिम संक्षिप्त संस्करण प्रकाशित हुआ था हुआ था सन 2012 में, हुआ था पंद्रहवां संस्करण। ये आपको याद रखना है। अगले सवाल की बात करता हूँ, निम्न से कौन सा पुरस्कार लाइब्रेरी एसोसिएशन यूके के द्वारा दिया जाता है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी मैकोलविन अवार्ड हो चाहे कार्नेगी मेडल हो, ये दोनों क्या दिए जाते हैं, लाइब्रेरी एसोसिएशन यूके के द्वारा दिए जाते हैं। अगला सवाल है निस्कॉम कब बना? तो निस्कॉम कब बना याद रखना, तो निस्कॉम बना था सन उन्नीस सौ इक्यावन में बना था। और इंस्टो की बात करेंगे तो बना था उन्नीस सौ बावन में, और ये दोनों मिलकर बने थे निस्केयर कब बने थे दो हज़ार दो के अंदर, ये आपको याद रखना है। अब बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर दोस्तों। अगला सवाल आपके सामने दे रखा है, वो दे रखा है निस्कॉम कब बना था, इसका राइट आंसर तो उन्नीस सौ इक्यावन हो जाएगा। और निस्कॉम की फुल फॉर्म हो जाएगी national institute of science and communication, ये इसकी हो जाएगी फुल फॉर्म। अगले सवाल की बात करता हूँ दोस्तों, अगला सवाल दे रखा है कि प्रोलेगमिना टू Library science का द्वितीय संस्करण कब प्रकाशित हुआ? प्रोलेगमिना टू Science का द्वितीय संस्करण कब प्रकाशित हुआ? तो ये करेक्ट आंसर हो जाएगा सन उन्नीस सौ सत्तावन में प्रकाशित हुआ। और प्रथम संस्करण पूछा जाए तो याद रखना उन्नीस सौ सैंतीस, द्वितीय संस्करण उन्नीस सौ सत्तावन और तृतीय संस्करण हुआ था उन्नीस सौ सड़सठ, नाइनटीन सिक्सटी सेवन, आपको याद रखना है। अगले सवाल की बात करता हूँ। अगला सवाल है डीडीसी के किस संस्करण पर यूडीसी का प्रथम संस्करण आधारित था? डीडीसी के किस संस्करण पर यूडीसी का प्रथम संस्करण आधारित था? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे हो जाएगा पंचम संस्करण पे, यानी कौन से संस्करण पे? पांचवीं संस्करण पर आधारित था। और याद रखना डीडीसी का पांचवा संस्करण आया था अठारह सौ चौरानवे में, सन अठारह सौ चौरानवे में डीडीसी का पांचवा संस्करण आया था, ये आपको याद रखना है। तो डीडीसी के पांचवें संस्करण पर क्या था? यूडीसी का प्रथम संस्करण आधारित था। और यूडीसी का प्रथम संस्करण कब आया था? उस सन उन्नीस सौ में कौन लेकर आया था? फीड लेकर आई थी। फीड में कौन लेकर आए थे? हेनरी ला फोंटेन और पॉल ओट लेकर आए थे। और पॉल हेनरी ला फोंटेन को क्या मिला था? 1913 में नोबेल प्राइज मिला था। यानी सारी चीज़ों को एक दूसरे से जोड़कर आपको याद रखना है। अगले सवाल की बात करते हैं, निम्न में से कौन सा विशेष पुस्तकालय का प्रकार नहीं है? कि निम्न में से कौन सा विशेष विशेष पुस्तकालय का प्रकार नहीं है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी, यानी ग्रामीण पुस्तकालय। ग्रामीण पुस्तकालय है, जिला पुस्तकालय है, राष्ट्रीय पुस्तकालय, ये सारे के सारे सार्वजनिक पुस्तकालय के प्रकार हैं। Hospital library, research library, industrial library, ये आपके हैं विशेष प्रकार के पुस्तकालय के प्रकार हैं। अगले सवाल की बात करते हैं। अगला सवाल है, निम्न में से किसका मुख्यालय लंदन में नहीं है? कि किसमें लंदन में मुख्यालय नहीं है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी एस एल ए का मुख्यालय लंदन में नहीं है। एस एल ए का मुख्यालय है वो याद रखना वॉशिंगटन डीसी में है। सर जॉन कॉटन डाना जिसके द्वारा इसकी स्थापना की गई थी, और जॉन कॉटन डाना के द्वारा एक और स्थापना की गई थी, वो की गई थी न्यूयॉर्क चार्जिंग सिस्टम की। यानी जिन्होंने न्यूयॉर्क चार्जिंग सिस्टम बनाया था उन्होंने क्या बनाया था, एस एल ए की स्थापना करी थी, और इसका मुख्यालय हो जाएगा वाशिंगटन डीसी। इसके अलावा लाइब्रेरी एसोसिएशन यूके, सीलीप और ए स्लिप, इन तीनों का मुख्यालय है वो आपका लंदन के अंदर स्थित है। तो आज का सेशन कैसा लगा आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। अगर आपने लाइव सेशन ज्वाइन नहीं किया था तो आप ये ऑफलाइन वाला वीडियो देख लें, आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं।